सुधांशु जी, ये चल क्या रहा है जरा समझाइए। मतलब हिंदुत्व हिंदुत्व, अब वो हिंदुत्व हिंदुत्व तो मैं मुस्लिम मुस्लिम, ये कौन से डाल कौन से पात की कहानी चल रही है? क्या संघ बदल रहा है या आप सोच रहे हैं कि 2019 के लिए टोपीधारियों को शामिल करना जरूरी है?
देखिए अंजना जी, समस्या जानते हैं क्या है? जो संघ ने यह कार्यक्रम रखा, क्यों रखा? ताकि लोग इस बात को समझ सके। यहाँ सबसे बड़ी समस्या यह है कि लोग संघ को समझते नहीं। क्या बोला मोहन जी ने? उन्होंने कहा कि जो हिंदुत्व है वह सर्वसमावेशी है। मैं एक बात अपने सारे विद्वान पैनलिस्टों से पूछता हूँ, दुनिया में एक देश बताइए जहाँ धरती पर पाए जाने वाले सारे धर्म पाए जाते हो, सिर्फ भारत है।
हम्म।
और क्यों है? क्योंकि यहाँ की उस मूल संस्कृति के कारण है। और वह मूल संस्कृति जिसको सब लोग हिंदू संस्कृति कहते हैं, दुर्भाग्य से 1976 में सेकुलर शब्द संविधान में जोड़ने के बाद उस हिंदू संस्कृति को एक नकारात्मक दृष्टिकोण से या एक राजनीतिक पूर्वाग्रह के दृष्टिकोण से, एक सांप्रदायिक नजरिए से देखने का प्रयास किया गया। यही उन्होंने कहने का प्रयास किया। अरे भाई, हम तो यह बात कहते हैं, मुस्लिम तो छोड़िए, दुनिया में सबसे पुराना चर्च तो भारत में है। अगर बौद्धों के सबसे बड़े धर्मगुरु दलाई लामा को शरण मिली तो भारत में है। अगर दुनिया में एकमात्र देश जहाँ इजराइल बनने के बाद यहूदियों ने अपने इतिहास में लिखा, जहाँ कभी नहीं, तो अब वही तो हम कह रहे हैं, ये हिंदू धर्म, हिंदू संस्कृति भारत की संस्कृति थी।
ये सब तो पहले से है ना सर, इसके लिए बीजेपी अपनी पीठ कैसे थपथपा सकती है? हाँ ठीक है, खेड़ा जी, खेड़ा जी, खेड़ा जी, ठीक है सर, एक सेकंड, एक सेकंड, ठीक है, ठीक है, पूरी कर लीजिए, पूरी कर लीजिए।
हाँ, मैं बता रहा हूँ, समस्या जानते क्या है? भारत की मूल संस्कृति यही है। एक मिनट में एक बात पूरी कर दूँ, भारत की मूल संस्कृति यही है, इसीलिए महात्मा गांधी ने राम राज्य की बात कही थी।
हाँ हाँ।
समस्या यह है कि जब कांग्रेस 70 के दशक में उससे भटकनी शुरू हुई और वो वहाँ से भटकते भटकते तुष्टीकरण की पराकाष्ठा तक पहुँच गई, तो उन्होंने खुद ही अपना रास्ता छोड़ दिया और राष्ट्रवाद का रास्ता हमारे साथ आके जुड़ गया।
हाँ।
उसमें कौन सी बात है? राष्ट्र तो शाश्वत है, हिंदू धर्म और संस्कृति शाश्वत है, भारत की संस्कृति शाश्वत थी, इन्होंने छोड़ा, हमारे साथ आ गया।